नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel target the study पर। मैं आपके लिए Weekly Current Affairs से संबंधित एक महत्वपूर्ण वीडियो लाया हूँ। इसमें जितने भी प्रश्न हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं, वो आने वाले एग्जाम्स जैसे कि SSC, railway, bank, UP TET इत्यादि में आने की संभावना है। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरी पल पल की अपडेट्स आप तक पहुँचती रहे। तो आइए चलते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। हमारा आज का पहला प्रश्न है, विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? इसके ऑप्शन हैं, ऑप्शन नंबर ए तीस सितंबर, ऑप्शन नंबर बी दो अक्टूबर, ऑप्शन नंबर सी पाँच अक्टूबर या ऑप्शन नंबर डी नौ अक्टूबर। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी नौ अक्टूबर। विश्व डाक दिवस हर साल नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व डाक दिवस प्रत्येक वर्ष नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। कुछ देशों में विश्व डाक दिवस को अवकाश के रूप में मनाया जाता है। भारत में राष्ट्रीय डाक सप्ताह हर साल नौ अक्टूबर से पंद्रह अक्टूबर तक मनाया जाता है। भारत में डाक सप्ताह कब मनाया जाता है? नौ अक्टूबर से पंद्रह अक्टूबर तक। इस साल की जो थीम रही है वो है together for trust, collaboration for a safe and connected future. Bharat में पहला पोस्ट ऑफिस कोलकाता में सत्रह सौ चौहत्तर में खोला गया था। दोस्तों, भारत में पहला पोस्ट ऑफिस कब खोला गया था? सत्रह सौ चौहत्तर में, जो कि कोलकाता में खोला गया था। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दो, किस ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर ने भारत के महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर को पछाड़कर सिर्फ उन्नीस पारियों में एक हज़ार रन का रिकॉर्ड बनाया है? इसके ऑप्शन हैं, option number A Steve Smith, option number B David Warner, option number C Michael Marsh या option number D Shane Warne. इसका सही आंसर होगा option number B David Warner. David Warner ने सचिन तेंदुलकर को पछाड़कर सिर्फ उन्नीस पारियों में एक हज़ार रन का रिकॉर्ड पार किया है। ऑस्ट्रेलिया के अनुभवी ओपनर डेविड वार्नर ने भारत के खिलाफ वर्ल्ड कप 2023 के पांचवें मैच में एक खास रिकॉर्ड अपने नाम किया है। वार्नर सिर्फ 19 पारियों में 1000 रन का आंकड़ा पार कर वर्ल्ड कप इतिहास में सबसे तेज रन पूरे करने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। वहीं अगर बीस पारियों की बात करें इससे पहले, जो कि सचिन तेंदुलकर और ए बी डिविलियर्स ने बनाए थे, अगर 21 पारियों की बात करें तो विव रिचर्ड्स और सौरभ गांगुली ने यह आंकड़ा बनाया था। वहीं अगर 22 पारियों की बात करें तो मार्क वा हर्षल गिब्स ने 1000 रन का आंकड़ा पार किया था। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन, किस अर्थशास्त्री को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? Option number A Ben S Bernanke, option number B Douglas W Diamond, option number C Philip S Dybvig या option number D Claudia Goldin. इसका सही आंसर होगा option number D Claudia Goldin. Claudia Goldin को अर्थशास्त्र के रूप में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
नोबेल अर्थशास्त्र पुरस्कार हार्वर्ड विश्वविद्यालय की प्रोफेसर क्लाउडिया गोल्डिन को प्रदान किया गया। किस विश्वविद्यालय की? हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर क्लाउडिया गोल्डिन को प्रदान किया गया है। उन्हें यह पुरस्कार महिलाओं के श्रम बाजार के परिणामों की समझ को आगे बढ़ाने के लिए दिया गया। अर्थशास्त्र पुरस्कार उन्नीस सौ अड़सठ में स्वीडन के केंद्रीय बैंक के द्वारा बनाया गया। इसे औपचारिक रूप से अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में आर्थिक विज्ञान एवं बैंक ऑफ स्वीडन के पुरस्कार के रूप में दिया जाता है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने गोल्ड मेडल जीते? इसके ऑप्शन हैं ऑप्शन नंबर ए 21 gold, option number B 25 gold, option number C 28 gold या ऑप्शन नंबर डी 30 गोल्ड। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 28 गोल्ड। एशियन गेम्स में भारत ने कुल 28 गोल्ड जीते हैं। एशियन गेम्स 2023 में भारत ने 107 पदकों के साथ अपना अभियान समाप्त किया। भारत ने कुल 28 गोल्ड मेडल के साथ 107 पदक अपने नाम किए हैं। एशियन गेम्स के इतिहास में यह भारत का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा। भारत ने 38 सिल्वर के 41 ब्रॉन्ज भी जीते। यह पहला मौका है जब भारत ने मेडल का शतक लगाया है। साल उन्नीस सौ इक्यावन में आयोजित हुए पहले एशियन गेम्स में भारत ने 15 गोल्ड, 16 सिल्वर और 20 ब्रॉन्ज जीते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच, जियो मार्ट ने किससे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? इसके ऑप्शन है option number A Ranbir Kapoor, option number B Mahendra Singh Dhoni, option number C Sachin Tendulkar या option number D Virat Kohli. इसका सही आंसर होगा option number B Mahendra Singh Dhoni. Jio Mart ने महेंद्र सिंह धोनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। जियो मार्ट ने हाल ही में महेंद्र सिंह धोनी को अपना ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। जियो मार्ट भारतीय ई कॉमर्स में लगातार अपनी उपस्थिति बढ़ाने को कोशिश में लगा हुआ है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छः, इजराइल ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई को क्या नाम दिया है? इसके ऑप्शन हैं option number A operation Gaza, option number B operation iron man, option number C operation iron sword या option number D operation attack. इसका सही आंसर होगा option number C operation iron sword. Israel ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई को ऑपरेशन स्वॉर्ड के नाम से दिया है। हमास एक फिलिस्तीनी उग्रवादी समूह है जो गाजा पट्टी के कुछ क्षेत्रों को अपने नियंत्रण में रखता है। गाजा पट्टी इजराइल, मिस्र और भूमध्य सागर के बीच इकतालीस किलोमीटर लंबा और 10 किलोमीटर चौड़ा क्षेत्र है, जहां लगभग 2.3 मिलियन आबादी रहती है।
अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात, तंजानिया के राष्ट्रपति कौन है जो जे एन यू द्वारा डॉक्टरेट की मानक उपाधि प्राप्त करने वाली पहली महिला बनी है? इसके ऑप्शन है option number A Ellen Johnson Sirleaf, option number B Cindy Kiro, option number C Susan Dougan या option number D Samia Suluhu Hassan. इसका सही आंसर होगा option number D Samia Suluhu Hassan. Tanzania के राष्ट्रपति सामिया सुलुहू हसन को जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है। वह इस सम्मान से सम्मानित होने वाली पहली महिला बन गई हैं। अगला प्रश्न, हुरून इंडिया रिच लिस्ट 2023 के अनुसार सबसे अमीर भारतीय कौन है? इसके ऑप्शन हैं option number A Gautam Adani, option number B Adar Poonawalla या option number C Ratan Tata, option number D Mukesh Ambani. इसका सही आंसर होगा option number D Mukesh Ambani. Hurun India rich list 2023 के अनुसार मुकेश अंबानी ने गौतम अडानी को पछाड़कर सबसे अमीर भारतीय बन गए हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ, दक्षिण अफ्रीका के किस शहर में महात्मा गांधी की आठ फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? इसके ऑप्शन हैं option number A Johannesburg, option number B Cape Town, option number C Sibasa या ऑप्शन नंबर डी प्रिटोरिया। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जोहान्सबर्ग। दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में महात्मा गांधी की आठ फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है। इस प्रतिमा का अनावरण टॉलस्टॉय फार्म में हुआ है। किस फार्म में हुआ है? टॉलस्टॉय फार्म में। गौरवतलब है कि बीसवीं सदी की शुरुआत में जोहान्सबर्ग की इसी जगह से महात्मा गांधी ने अपने वकालत की शुरुआत की थी। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दस, राष्ट्रीय खेल 2023 कहाँ आयोजित किए जाएंगे? इसके ऑप्शन है option number A Manipur, option number B Orissa, option number C Rajasthan या ऑप्शन नंबर डी गोवा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी गोवा। राष्ट्रीय खेल 2023 गोवा में आयोजित किए जाएंगे। गोवा के मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, राज्य के खेल मंत्री ने कहा कि सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी गोवा करेगा। राष्ट्रीय खेल को पहले भारतीय ओलंपिक खेलों के नाम से जाना जाता था। इसकी शुरुआत 1924 में अविभाजित भारत के लाहौर में हुई थी। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ग्यारह, आईएमएफ ने भारत का विकास दर कितना अनुमानित किया है? इसके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए छः परसेंट, ऑप्शन नंबर बी छः दशमलव तीन परसेंट, ऑप्शन नंबर सी सात परसेंट या ऑप्शन नंबर डी सात दशमलव एक परसेंट। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी छः दशमलव तीन परसेंट।
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के विकास दर के अनुमान को 6.3% बताया है। 2022 से 2023 में भारत की विकास दर 7.2% रही थी, जो कि अब 6.3% है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 12, आठवें ब्रिक्स कंपटीशन कॉन्फ्रेंस 2023 का उद्घाटन किसने किया? ऑप्शन है option number A Anurag Thakur, option number B Rahul Johari, option number C Ajay Sinha, option number D Ashok Bhushan. इसका सही आंसर होगा option number D Ashok Bhushan. राष्ट्रीय कंपनी कानून अपीली न्यायाधिकरण के अध्यक्ष न्यायमूर्ति अशोक भूषण ने नई दिल्ली में आठवें ब्रिक्स कंपटीशन कॉन्फ्रेंस 2023 का उद्घाटन किया है। इसका आयोजन ग्यारहवें ग्यारह से तेरह अक्टूबर 2023 तक किया जा रहा है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 13, हाल ही में किस राज्य ने गांगेटिक डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव के रूप में घोषित किया है? इसके ऑप्शन है option number A Madhya Pradesh, option number B Rajasthan, option number C Paschim Bengal या ऑप्शन नंबर डी उत्तर प्रदेश। इसका सही आंसर होगा option number D Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गांगेटिक डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव के रूप में घोषित किया है। इसका वैज्ञानिक नाम प्लेटनिस्टा गंगेटिका है। वैज्ञानिक नाम क्या है? प्लेटनिस्टा गंगेटिका। गंगा डॉल्फिन को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में संकटग्रस्त की कैटेगरी में रखा गया है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 14, G twenty parliament speakers summit का आयोजन कहाँ किया जाएगा? इसके ऑप्शन है option number A New Delhi, option number B Jaipur, option number C Lucknow या ऑप्शन नंबर डी मुंबई। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली। प्रधानमंत्री 13 अक्टूबर को नौवें G twenty parliament speaker summit का उद्घाटन करेंगे। इसका आयोजन नई दिल्ली स्थित यशोभूमि में किया जाएगा। ये कहाँ पे किया जाएगा? नई दिल्ली में स्थित यशोभूमि में। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 15, इजराइल में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाए गए अभियान को क्या नाम दिया गया है? इसके ऑप्शन है option number A operation Vijay, option number B operation Samrat, option number C operation Ganga या option number D operation Ajay. इसका सही आंसर होगा option number D operation Ajay. Operation Ajay के तहत भारत सरकार इजराइल में फंसे भारतीय नागरिकों को सुरक्षित भारत लाने का अभियान चला, चलाया गया है। पहली फ्लाइट में दो सौ दो, दो सौ बारह भारतीयों को इजराइल से सुरक्षित वापस लाया गया है। कई भारतीय अभी भी वहां फंसे हुए हैं।
अगला प्रश्न प्रश्न नंबर सोलह, फोर्ब्स की लिस्ट की वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर्स 2023 की लिस्ट में शामिल एकमात्र पीएसयू कंपनी कौन सी है? इसके ऑप्शन है option number A NTPC, option number B Bharat electronics, option number C Coal India limited या ऑप्शन नंबर डी बीपीसीएल। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए एनटीपीसी। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर सत्रह, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? इसके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए 107, ऑप्शन नंबर बी 111, ऑप्शन नंबर सी 115 या ऑप्शन नंबर डी 118। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 111। 2023 के नवीनतम ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत को 125 देशों में 111वें स्थान पर रखा गया है, जो 2022 में 107वें स्थान पर गिरावट को दर्शाता है। जीएचआई वैश्विक स्तर पर भूख के स्तर का एक वार्षिक मूल्यांकन है, जिसे Irish NGO concern world wide और German NGO World Hunger Help द्वारा प्रकाशित किया गया है। पड़ोसी देशों की तुलना तुलना में जहां भारत 111वें स्थान पे, वहीं पाकिस्तान 102 स्थान पे, बांग्लादेश की बात करें तो इक्यासी स्थान पे, नेपाल की बात करें तो उनहत्तरवें स्थान पे और श्रीलंका साठवें स्थान पे। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर अठारह, किस कंपनी ने नवरत्न का दर्जा प्राप्त किया है? इसके ऑप्शन है option number A Bharat Sanchar Nigam limited, option number B Goa shipyard limited, option number C RVNL या option number D RITES limited. इसका सही आंसर होगा option number D RITES limited. RITES limited ने भारत की नवरत्न कंपनियों का कंपनी का दर्जा प्राप्त किया है। रेल मंत्रालय के तहत एक केंद्र, प्रमुख केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम राइट्स लिमिटेड ने प्रतिष्ठित नवरत्न का दर्जा प्राप्त किया है। यह दर्जा प्राप्त करने वाली यह भारत की सोलहवीं कंपनी है। इससे पहले कितनी थी? पंद्रह नवरत्न कंपनी थी। पंद्रहवीं नवरत्न कंपनी कौन सी थी? इरकॉन। और सोलहवीं कौन सी बनी है? राइट्स लिमिटेड। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर उन्नीस, विश्व एथलेटिक्स ने इस वर्ष के एथलीट ऑफ द ईयर के लिए किसे नामित किया? इसके ऑप्शन हैं option number A Neeraj Chopra, option number B Seema Punia, option number C Hima Das या ऑप्शन नंबर डी मुरली श्रीशंकर। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नीरज चोपड़ा। विश्व एथलेटिक्स ने पुरुष एथलीट ऑफ द ईयर पुरस्कार 2023 के लिए नीरज चोपड़ा को ना, नामित किया है। नीरज चोपड़ा ओलंपिक और विश्व चैंपियनशिप के स्वर्ण पदक विजेता हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर 20, विश्व छात्र दिवस कब मनाया जाता है? इसके ऑप्शन हैं ऑप्शन नंबर ए पाँच अक्टूबर, ऑप्शन नंबर बी दस अक्टूबर, ऑप्शन नंबर सी पंद्रह अक्टूबर या ऑप्शन नंबर डी बीस अक्टूबर।
इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पंद्रह अक्टूबर। विश्व छात्र दिवस पंद्रह अक्टूबर को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष पंद्रह अक्टूबर को दुनिया भर में विश्व छात्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन को विशेष रूप से भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती के रूप में मनाया जाता है। इस दिन डॉक्टर एपीजे एपीजे अब्दुल कलाम का जन्म हुआ था या जयंती होती है, उसी के रूप में पंद्रह अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष विश्व छात्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, ये थे आज के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर के प्रश्न। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।